नमस्कार बच्चों। 12.1 linear programming रैखिक प्रोग्रामन ये हमारी एक्सरसाइज चल रही थी 12.1 और पिछले वीडियो में आठ क्वेश्चंस करा दिए थे eight questions we have done so far और अब प्रश्न नंबर नौ, प्रश्न नंबर दस दो रह गए थे। इस छोटी सी वीडियो में हम इन दोनों क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद फिर अगली एक्सरसाइज पे बढ़ेंगे। तो देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ, ये मैंने पहले ही क्वेश्चन सॉल्व करके रख लिया थोड़ा टाइम सेव करने के लिए। क्वेश्चन नंबर ये कहता है कि मैक्सिमाइज करना है function z is equals to minus x plus two y, यानी महत्तीकरण करना है इसका। ये ट्वेल्व पॉइंट वन एक्सरसाइज है आपकी। और ये कॉन्स्ट्रेंट जो है कि x greater than equal to three, x plus y greater than equal to five, greater than equal to five, x plus two y greater than equal to six और y greater than equal to six, ये व्यवरोध हैं। तो जैसे मैं पहले बता चुकी हूँ, आप इन्हें इक्वल टू करते हुए x इक्वल टू थ्री, ये एक लाइन हो गई, x plus y equal to five और x plus two y is equal to six, इन तीन को, इसे चौथे को भी बता देंगे। तो इसका इक्वेशन बनाया आपने, एक्स थ्री होना चाहिए, वाई चाहे कुछ भी हो, तो it is zero three one three. तो ये मैंने ड्रॉ किया ज़ीरो थ्री पॉइंट यहाँ पर आपका थ्री ज़ीरो, सॉरी ये थ्री ज़ीरो पॉइंट है, देन थ्री वन, ये लाइन चली गई। एक्स इक्वल टू थ्री आप जानते हैं एक लाइन होगी जो पैरेलल टू वाई एक्सिस होगी और परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस होगी, एक्स एक्सिस पे नब्बे डिग्री का कोण, तो ये आपकी लाइन हो गई। Then x greater than equal to three, यानी इस लाइन के इधर वाला हिस्सा या इधर वाला हिस्सा, पहले की तरह ये आपने मूल बिंदु है, मूल बिंदु यानी ज़ीरो ज़ीरो, एक्स भी ज़ीरो वाई भी ज़ीरो, तो एक्स को ज़ीरो रखा, वाई आई नहीं, एक्स को यहाँ ज़ीरो रखा, एक्स ज़ीरो से बड़ा होता है और तीन से बड़ा होता है, जो कि करेक्ट नहीं है, यानी इस जिस तरफ ज़ीरो है वो वाला हिस्सा नहीं, उल्टा ये वाला हिस्सा लेना है। Then x plus y is equals to five, ये वाली लाइन, जब एक्स ज़ीरो तो वाई फाइव, जब वाई ज़ीरो तो एक्स फाइव, तो ज़ीरो फाइव ये पॉइंट, फाइव ज़ीरो ये पॉइंट, ये लाइन ड्रॉ की, तो ये x plus y equal to five ये वाली लाइन ड्रॉ हो गई। अब x plus y should be greater than equal to five, तो अगर ज़ीरो ज़ीरो इस पर रखते हैं तो ज़ीरो ज़ीरो इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ज़ीरो प्लस ज़ीरो फाइव से बड़ा नहीं हो सकता, यानी ये जो लाइन आपकी थी ये आपका ज़ीरो ज़ीरो था, तो इस लाइन के इस तरफ ज़ीरो ज़ीरो था और ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो इस लाइन के उस तरफ वाला हिस्सा, इसलिए मैंने इसको यूँ मार्क किया। तो इस लाइन के इधर वाला हिस्सा और ये वाली लाइन के इधर वाला हिस्सा। देन नेक्स्ट लाइन आ गई x plus two y is equals to six, जब x zero होगा तो two y is equals to six और y equal to three यानी ज़ीरो थ्री एक पॉइंट हुआ। और जब y zero तो x equal to six तो it is zero three and six zero ये वाली लाइन आपकी आ गई x plus two y is equals to six x plus two y greater than equal to six है। इस लाइन में ये मूल बिंदु इधर है, ज़ीरो ज़ीरो रखने पर ज़ीरो ज़ीरो इसको अगेन सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो इस लाइन के इधर वाला हिस्सा, यानी इस लाइन के इधर, इस लाइन के इधर, इस लाइन के इधर and the last one is y greater than equal to zero y equal to zero y equal to zero मैं पहले बता चुकी हूँ क्या होता है एक्स एक्सेस और y zero से बड़ा होना चाहिए, यानी y positive होना चाहिए तो कौन से वाला हिस्सा हो गया उस तरफ़? Y का मान ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए, यानी y की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी हो, यानी y की वैल्यू ज़ीरो की इस तरफ़ होती है, ना कि इधर। ये वाला हिस्सा। तो कुल मिला के जो आपका फिजिबल रीजन हुआ इस लाइन के इधर, ये वाली जो लाइन है इसके इधर, इस लाइन के इधर और इस लाइन के इधर तो ये शेडेड पोर्शन आपका, ये आपका कॉमन रीजन हुआ, फिजिबल रीजन हुआ, यानी संभावित क्षेत्र हुआ। आप देख रहे हैं ये पूरा हिस्सा ओपन रीजन है। जब ओपन रीजन होता है तब मैक्सिमाइज और मिनिमाइज के बारे में, और ख़ासकर मैक्सिमाइज बताना मतलब संभव ज़रूरी है या नहीं है, मतलब मान निकलेगा या नहीं निकलेगा, that depends. तो इसे उसी तरह से निकालेंगे। तो अब हमने ये ये जो ये आपका रीजन बना, भले ही ओपन बना हो, जो इसमें कोऑर्डिनेट यानी शीर्ष जो हो रहे हैं, वर्टिसेस जो आ रहे हैं, किनारे जो आ रहे हैं इस फिगर में, ये आपकी ये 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 और ये ओपन रीजन हुआ। ये कुछ इस तरह का रीजन है, देखो ये ऐसे करके, तो एक कोऑर्डिनेट ए, दूसरा बी, तीसरा सी, ये कोऑर्डिनेट आ रहे हैं, बाकी ये एक्सट्रीम पर बढ़ा जा रहा है। तो एक दो तीन ए बी सी, ए जो है वो x equal to three और x plus y is equal to five, इनका इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकलेगा थ्री टू। मैं पहले भी बता चुकी हूँ ये पॉइंट कैसे निकालोगे। ग्राफ में अगर आप बहुत सफाई से, एक्यूरेसी से आप ड्रॉ करते हो तो ग्राफ से ही पढ़ के बना सकते हो। चूँकि मैंने फ्री हैंड से बनाया है, आप चाहें तो फ्री हैंड से भी बना सकते हैं, लेकिन फिर आपको सावधानी रखनी होगी, फिगर हो सकता है कुछ की कुछ और दिखाई दे, तो ये आपको ध्यान रखना है। वैसे प्रेफरेबली हमेशा इसको आप ग्राफ पे कीजिए। तो ये है x equal to three और x plus y is equal to five, ये वाली जो लाइन है, इसका इंटरसेक्शन है तो x plus y is equals to five और x equal to three तो x की वैल्यू थ्री हुई तो y कितना हुआ टू तो x three Y to इस तरह से ये कोऑर्डिनेट निकला। B जो है इस वाली और इस वाली लाइन का, यानी x plus Y और x plus two y equal to six और x plus y is equal to five, इन दो लाइन का पॉइंट ऑफ़ इंटरसेक्शन है तो इनका इंटरसेक्शन हमने निकाला। इसमें से ये माइनस किया, x से x कट गया, two y minus y is y और six minus five is one, तो y की वैल्यू आ गई वन। अब y की वैल्यू मैंने यहाँ रखी, y को वन रखने पर x plus one is equal to five, तो x comes out to four, तो b की वैल्यू आपकी हुई फोर वन। Then सी जो है, c आपका y axis पे है, ये वाली x plus two y is equal to six और y equal to zero इसका कटान बिंदु है, तो यहाँ y ज़ीरो हो गया और जब y ज़ीरो होगा तो x की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, और ये वैसे भी हमने पहले बनाया था, तो c आपका बिंदु हो गया सिक्स ज़ीरो, ये वाला बिंदु, राइट। तो ये यहाँ तक का हुआ। फिर हमने वर्टेक्स, अब इसमें मैक्सिमाइज वैल्यू निकालेंगे इसकी, तो आप इसे देखिए। तो vertex A B C, A B C Z जो आपका फलन था महत्तम महत्तमीकरण minus x plus two y, minus x plus two y, इसका मैक्सिमाइजेशन करना है। तो जब ये x को थ्री रखा, minus three plus two into two, four minus three यानी वन, और x की जगह minus four plus two into one, ये आया माइनस टू, और ये minus six plus two into zero minus six. तो इसमें सबसे ज़्यादा मान इसका आ रहा है। तो ये सब अगर ये बाउंडेड रीजन होता, अगर ये क्लोज रीजन होता, बंद क्षेत्र होता, तो निश्चित तौर पे ये ही हमारा उत्तर होता। लेकिन अभी ये इसका मैक्सिमम वैल्यू हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। ये कैसे पता लगाएँगे? तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि z का मान वन मैक्सिमम हो, यानी z की जगह वन रखें तो minus x plus two y बराबर वन, यानी minus x plus two y को वन रखने पर ये जो रेखा आई, ये रेखा को अगर ड्रॉ करेंगे और अगर ये रेखा आपके फिजिबल रीजन में आती है तो वन महत्तम मान नहीं होगा। लेकिन अगर ये रेखा बाहर से निकल जाती है, क्योंकि ये तो हमें पता है कि बी पॉइंट पे, तो बी पॉइंट से तो निश्चित तौर पे ये रेखा जाएगी, लेकिन क्योंकि ए पॉइंट पे, सॉरी ए पे मैक्सिमम था, तो थ्री टू से तो निश्चित तौर पे ये रेखा जाएगी, लेकिन इस ए पॉइंट से जाते हुए अगर ये इस क्षेत्र से बाहर निकल गई तो यही इसका मैक्सिमम होता। लेकिन अगर ये रेखा अंदर से होके जा रही है तब निश्चित तौर पे ये इसका आंसर नहीं हो सकता, मतलब वन मैक्सिमम नहीं हो सकता। तो ये आप देखेंगे कैसे, तो जब मैंने इसको minus x plus two y बराबर वन, ये एक रेखा बन गई। अब इसको ड्रॉ करते हैं, अगर ड्रॉ करेंगे तो निश्चित तौर पे एक बिंदु तो इस पर थ्री टू ही है, क्योंकि माइनस मतलब थ्री को एक्स की जगह थ्री रखा, वाई की जगह टू रखा, तो ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो एक बिंदु तो थ्री टू है, एक और इस पे बिंदु ढूंढ लेते हैं। चलिए, तो इसको मैं कहती हूँ कि एक्स को हमने ज़ीरो रखा, एक्स को ज़ीरो रखा तो वाई की value one by two y, तो पॉइंट हुआ आपका ज़ीरो वन बाई टू। तो एक पॉइंट तो है थ्री टू, एक पॉइंट है ज़ीरो वन बाई टू, तो ज़ीरो वन बाई टू कहाँ बैठेगा ये, ये और ये थ्री टू। अब अगर इस लाइन को मैं ड्रॉ कर दूँ ऐसे, तो इनफाइनाइट तक इस इनफाइनाइट रीजन में घुस के जाती है और इस रेखा पे पड़ने वाले तमाम बिंदुओं पर आपका जो पॉइंट्स होते हैं उन पे तो वैल्यू वन होगी, लेकिन ये इस रीजन में घुस रही है तो निश्चित तौर पे वन मैक्सिमम वैल्यू नहीं होगी। आप यहाँ यहाँ देखेंगे, कहीं किसी भी पॉइंट पर देखेंगे तो इस इस फिजिबल रीजन में बहुत सारे पॉइंट्स पर जेड का मान वन से ज़्यादा आएगा। जैसे जब ये आपका इस तरह से बढ़ता चला गया तो अब मैं एक पॉइंट ले लेती हूँ, एक्स का मान आपका सिक्स है लेट सपोज, और कहीं जाके वाई का मान आपका टेन आ रहा है, तो ये minus six plus two into ten, ten minus six यानी फोर, तो फोर इससे बड़ा हो गया एंड सो ऑन। तो यहाँ आप पाएंगे, यहाँ जितना आगे बढ़ते जाओगे, क्योंकि ये आपका ओपन रीजन है, जितना आगे बढ़ते जाओगे जेड का मान उतना ही बढ़ता चला जाएगा। तो निश्चित तौर पे इस डाट मतलब यहाँ हम मैक्सिमाइज नहीं कर सकते, यानी जेड का महत्तमीकरण संभव नहीं है। तो आप कहेंगे इसका कोई भी महत्तम मान नहीं है। तो ज़रूरी नहीं है हर रीज हर उसका जो भी महत्तमीकरण या निम्नतमीकरण हो ये संभव हो पाए। तो इस क्षेत्र में तो आपको तरीका क्या है कि जो भी मैक्सिमम मान को आपको चेक करना है वो मैक्सिमम मान समीकरण बनाकर वो लाइन ड्रॉ करेंगे। अगर वो लाइन इस कॉमन रीजन शेडेड रीजन से सिर्फ उसी एक पॉइंट से होकर गुजरती है, अगर ये एक लाइन ऐसे निकल जाती लेट सपोज यूं करके इसी को छूते हुए, तब निश्चित तौर पे ये आपका महत्तम बिंदु होता, क्योंकि ये जो लाइन है ये अंदर से नहीं होके जा रही है। तो ये इसका जस्टिफिकेशन है। तो ये था आपका प्रश्न नंबर नौ। अब आते हैं प्रश्न नंबर दस पर। प्रश्न नंबर दस ये है लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का। इसमें जो फंक्शन है जेड, ऑब्जेक्टिव फंक्शन जेड जो है वो एक्स प्लस वाई है, जिसको मैक्सिमाइज करना, महत्तीकरण करना है इनके कांस्टेंट। तो इस तरह के क्वेश्चन हम बहुत कर चुके हैं। चलिए फिर से फटाफट इसे हल करते हैं। तो x minus y equal to minus one, इसके बिंदु निकालते हैं।
तो जब y ज़ीरो होगा तो x की वैल्यू माइनस वन और जब x ज़ीरो होगा तो y की वैल्यू वन। दूसरा हुआ minus x plus y equal to zero, इसे और x इक्वल टू वाई हो गया इसका मतलब x उधर ले गए तो इसके जो कोऑर्डिनेट बने एक्स वन एक्स ज़ीरो तो वाई भी ज़ीरो, एक्स वन तो वाई भी वन। और ये आपको पहले ही बता चुकी हूँ, x greater than zero, y greater than zero, यानी सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट ही में लेना है। तो अब आप इसको लेंगे एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, तो x greater than equal to zero यानी वाई एक्सिस और इधर वाला पार्ट, और y greater than equal to zero यानी एक्स एक्सिस, इसका ये पार्ट। तो ये आपका फर्स्ट रीजन आ गया। अब इसे ड्रॉ करेंगे, माइनस वन ज़ीरो पॉइंट होगा, three four, one two three four, और ये माइनस वन हुआ, तो माइनस वन ज़ीरो ये पॉइंट हुआ, देन ज़ीरो वन ये पॉइंट हुआ, तो ये लाइन चली गई ये इस तरह से, ये वाली लाइन हुई आपकी x minus y is equals to minus one. Then ये वाली line x equal to y वैसे भी जानते हैं ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ये ज़ीरो ज़ीरो ये वन वन, ये दोनों पैरेलल लाइन आएंगी आपकी। अब इनमें देखना है x minus y is less than equal to minus one, अगर ज़ीरो ज़ीरो ये वाली लाइन थी x minus y equal to minus one और ये x minus y is equal to zero रखते तो दोनों पैरेलल लाइन होगी डेफिनेटली। अब इसका, इसका अगर देखेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो रखते हैं तो ज़ीरो ज़ीरो माइनस वन से छोटा होता है नहीं, यानी ये लाइन के इधर वाला हिस्सा एलिजिबल नहीं है, यानी इस लाइन के इधर वाला हिस्सा और इस लाइन के इधर वाला हिस्सा। अब आएंगे <clears throat> एक्स इक्वल टू वाई है, यूँ कह लो minus x plus y equal to zero, ये वाली जो लाइन है ये चूँकि मूल बिंदु से होके जा रही है तो मूल बिंदु से इस असमिका की इस आ, को हम सेटिस्फाई नहीं कर सकते, फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो कोई और पॉइंट ले लेते हैं। मैंने ले लिया ये वन ज़ीरो पॉइंट, तो अगर x को रखा मैंने माइन मतलब वन, तो ये माइनस वन हो गया प्लस y, वाई को ज़ीरो रखा तो मतलब minus one plus zero, minus one zero से छोटा तो सेटिस्फाई करता है, यानी इधर वाला हिस्सा। तो इसके इधर वाला हिस्सा, यानी इन दोनों के बीच का हिस्सा और इन दोनों के बीच का हिस्सा, ये हिस्सा आपका कॉमन रीजन आएगा। तो इसमें आप देख रहे हैं कि जो इसको संतुष्ट कर, यानी इधर वाला इधर वाला हिस्सा इसको संतुष्ट नहीं करता, इधर वाला हिस्सा इसको संतुष्ट नहीं करता, तो कॉमन रीजन इसमें कोई भी नहीं है। इन दोनों के बीच का ये हिस्सा आ रहा है, अगर ये हिस्से की बात करें तो वो इस इस वाली रेखा को संतुष्ट नहीं कर रहा, और इस, इसमें ये वाला आ रहा है तो इसको ये वाली रेखा संतुष्ट नहीं कर रही। कहने का मतलब चा, ऐसा कोई बिंदु नहीं आ रहा जो एट अ टाइम चारों को संतुष्ट कर दे। जो इसे संतुष्ट कर रहा है वो इसे संतुष्ट नहीं कर रहा, जो इसे संतुष्ट कर रहा है वो इसे संतुष्ट नहीं कर रहा। इसका मतलब ऐसा कोई रीजन नहीं जो चारों कंडीशन को संतुष्ट कर दे। तो no common region, no feasible region, यानी हिंदी में कहेंगे कोई भी कॉमन रीजन यानी उभयनिष्ठ क्षेत्र नहीं है, अतः इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा, नो सॉल्यूशन, या यूँ कह लो कोई महत्तम मान नहीं होगा, तो इसको नो सॉल्यूशन कहेंगे, यानी इसका कोई भी ऐसा महत्तम मान नहीं। जब रीज़न ही नहीं है तो महत्तम मान कहाँ से निकालेंगे। तो ये दोनों अलग तरह के क्वेश्चंस थे, इसलिए ये समझाने ज़रूरी थे। तो इस तरह से ये आपका ये 12.1 एक्सरसाइज पूरी हुई। इसी तरह का जैसे आपने क्वेश्चन नंबर नाइन्थ किया था, ऐसा ही ये तो मैक्सिमम मैक्सिमाइज का था नाइन्थ वाला क्वेश्चन। आपका एग्जाम्पल फोर है किताब में, बुक में, तो वो मिनिमाइज के लिए है, वो भी ऐसा ही क्वेश्चन है जिसमें आपकी कोई भी वैल्यू नहीं निकल पा रही, यानी ओपन रीजन होने की वजह से। तो दो क्वेश्चन आपके ऐसे मिले हैं। अब 12.2 एक्सरसाइज पे बढ़ेंगे और 12.2 एक्सरसाइज आपकी बेसिकली अब आपकी जो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स है उनको डील करने की है, तो अगले वीडियो में आप वो देखेंगे। Thank you.